हेलो दोस्तों, welcome to Toppers tak. Class 10th की मैथमेटिक्स में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। Class 10th में आज हम स्टार्ट करने वाले हैं arithmetic progression, जिसे आप हिंदी में कहते हैं समांतर श्रेणी, शॉर्ट फॉर्म में इसे कहते हैं एपी। ठीक है मेरे भाई, यही चैप्टर आज स्टार्ट करते हैं। प्रश्नावली 5.1 स्टार्ट करेंगे। इसका इंट्रो पार्ट समझेंगे कि ये प्रश्नावली किस पर बेस है, मतलब किस कंसेप्ट पर बेस है। फिर हम इसके सारे क्वेश्चंस करेंगे। आज प्रयास ये रहेगा कि आपकी ये एक्सरसाइज पूरी की पूरी कंप्लीट कर दी जाए। ठीक है मेरे भाई, जो भी टाइम लगेगा उसमें हम देखेंगे। आने वाले टाइम में ऐसा ही प्रयास रहेगा कि सारी जितने क्वेश्चन हैं आपको कराए जाएँ, हर एक क्वेश्चन। ठीक है मेरे भाई, स्टार्ट क्या करेंगे हम, प्रश्नावली 5.1। बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, कंसेप्ट आपको सीखने को मिलेंगे, बहुत सारी नई चीज़ें आपको इसमें सीखने को मिलेंगी। बस आपको करना क्या है, आपको जोड़ घटा गुणा भाग ये थोड़ा बहुत आपको आना चाहिए। ठीक है मेरे भाई, तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों समझते हैं आपकी arithmetic progression समांतर श्रेणी किसे कहते हैं। एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे, हर एक बेसिक कंसेप्ट को इसमें समझेंगे। ठीक है मेरे भाई, चलिए स्टार्ट करते हैं arithmetic progression समांतर श्रेणी। ठीक है मेरे भाई, कुछ हमने यहाँ पर एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझाने वाला हूँ। सबसे पहले आपको समझना है कि arithmetic progression समांतर श्रेणी होती क्या है। देखो, ऐसी श्रेणी, ऐसी श्रेणी जिसके प्रत्येक दो टर्म के बीच का डिफरेंस क्या हो, कॉमन रहे, मतलब समान रहे। कॉमन का मतलब क्या हो, समान रहे। ठीक है, प्रत्येक दो टर्म ऐसी श्रेणी, श्रेणी मतलब ऐसे सीरीज, जैसे ये देखो सीरीज लिखी गई, कोई सीरीज जैसे बनी हुई है ना, 7 10 15 19 24, 4 10 16 22, ठीक है, इस तरह से आपकी सीरीज आपकी बनी हुई है। नीचे यहाँ पर मैं देख रहा हूँ, आप, आप भी देख रहे हैं। तो इनके प्रत्येक दो टर्म का डिफरेंस अगर समान होगा तो वो समांतर श्रेणी कहलाएगी। ठीक है मेरे भाई, तो आइए समझते हैं। देखो मैं आपको बताने वाला हूँ कि मैंने कहा कि प्रत्येक दो टर्म के बीच का डिफरेंस क्या हो, समान रहे, तो आप कहेंगे जी बिल्कुल रहे। जैसे मैंने एक एग्जाम्पल लिया कि 7 11 15 19 24 ऐसे ऐसे आगे के चलती जाएगी, यही तो श्रेणी होगी जो ऐसे लगातार चलती जाए चलती जाए। ठीक है, तो मैंने कुछ यहाँ पर नंबर्स लिखे हुए हैं। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे कि इनके बीच का डिफरेंस, जैसे आप अगर देखेंगे कि 11 और 7 का डिफरेंस कितना है, 4 का डिफरेंस है। यहाँ पर आप देख रहे हैं 4 का डिफरेंस है। 15 और 11 के बीच का डिफरेंस कितना है, 4 यहाँ पर भी है। 19 और 15 के बीच का डिफरेंस आप देखें कितना, 4 का डिफरेंस है। 24 और 19, यहाँ पर 23 कर लेना, यहाँ पर आपको 23 करना पड़ेगा ना, दिक्कत आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आपको 23 करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि डिफरेंस कितने का है मेरे भाई, 4 का डिफरेंस है, आप यहाँ पर देख रहे हैं। ठीक है, 7 4 11, 11 4 15, 15 4 19, 19 4 23। ठीक है मेरे भाई, ऐसा ऐसी बातें आप समझ पा रहे हैं, आप कहेंगे जी बिल्कुल समझ पा रहे हैं। मैंने आपसे कहा कि प्रत्येक दो टर्म के बीच का डिफरेंस क्या हो, समान रहे। आप देखो 7 और 11 के डिफरेंस कितना है, 4 है, तो अगले टर्म में भी यही 4 ही डिफरेंस होना चाहिए। देखो 11 और 15 के बीच का डिफरेंस कितना है, 4 है।
पंद्रह और उन्नीस के बीच का डिफरेंस कितना है, चार ही है। उन्नीस और तेईस के बीच का डिफरेंस क्या है, चार है। तो आप कहेंगे कि ये जो आपकी सीरीज बनी है, ये जो श्रेणी बनी है, ये समांतर श्रेणी में होगी, एपी में होगी, arithmetic progression में होगी। ठीक है मेरे भाई, कोई प्रॉब्लम नहीं ना। मैंने कहा कि प्रत्येक दो टर्म के बीच का डिफरेंस अगर इस सीरीज में समान रहेगा तो समांतर श्रेणी रहेगी, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आइए एक एग्जांपल और से देखते हैं। देखो क्या कह, कह रहा है, चार दस सोलह बाईस। ठीक है, चार दस सोलह बाईस। अब आप देखो कि क्या प्रत्येक दो टर्म के बीच का डिफरेंस समान है। देखो दस और चार के बीच का डिफरेंस कितना है मेरे भाई, आप कहेंगे, आप कहेंगे, आप कहेंगे कि छः का डिफरेंस है। कितने का डिफरेंस है, छः का डिफरेंस है ना। यहाँ पर आप देखें कितने का डिफरेंस है, छः का डिफरेंस है। यहाँ पर आप देखें कितने का डिफरेंस है, छः का डिफरेंस है। तो अगर प्रत्येक दो टर्म के बीच का डिफरेंस समान आ रहा है तो अर्थात ये भी क्या होगा, एपी में होगा। किस में होगा ये, एपी में होगा। शॉर्ट में लिखते हैं समांतर श्रेणी। ठीक है, हिंदी में इसे लिखते हैं इस तरह, समांतर श्रेणी, समांतर श्रेणी। इंग्लिश में आप ऊपर देख रहे हैं arithmetic progression, और शॉर्ट में इसे लिखते हैं एपी। ठीक है मेरे भाई, आपको यहाँ पर देखना है, यहाँ पर आपको देखना है क्या ये भी एक समांतर श्रेणी होगा या नहीं होगा। तो देखो, देखते हैं। आप देख रहे हैं मेरे भाई कि माइनस दो में, मा-, माइनस का सात में, माइनस का सात में आप माइनस का दो जोड़ रहे हैं। देखो माइनस का सात में जब आप माइनस का दो क्या कर रहे हैं, घटा रहे हैं, माइनस के सात में से माइनस का दो आप घटा रहे हैं तो कितना आया, माइनस का नौ आया। मतलब यहाँ पर कितना बढ़ा, माइनस का दो बढ़ा। आप कहेंगे जी बिल्कुल बढ़ा। ठीक है, देखो यहाँ पर सब पॉजिटिव की बात हो रही है। ठीक है, यहाँ पर सब पॉजिटिव की, यहाँ पर सब कितना है, पॉजिटिव भी है। यहाँ पर सब कितने में है, पॉजिटिव में है, पॉजिटिव में। लेकिन निगेटिव वाले टर्म भी तो मिल सकते हैं, ऋणात्मक वाले टर्म भी तो आपको मिल सकते हैं। आप कहेंगे जी बिल्कुल मिल सक-, मिल सकते हैं। यहाँ पर क्या हुआ कि माइनस का सात में जो हमने माइनस का दो घटा दिया, माइनस का सात में से माइनस का दो घटा दिया तो कितना आ गया, माइनस का नौ आ गया, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है। फिर आगे क्या हुआ, माइनस का नौ में हम माइनस का दो फिर जोड़ दे रहे हैं, मतलब घटा दे रहे हैं, माइनस का दो फिर घटा दे रहे हैं, तो कितना आ जाएगा, माइनस का ग्यारह आ जाएगा। मतलब यहाँ पर भी माइनस का दो क्या हुआ, घटा। ठीक है, फिर आप देख रहे हैं ग्यारह से तेरह में जाने के लिए, जब आप देख रहे हैं यहाँ पर देखते हैं माइनस का ग्यारह के बाद जब आप माइनस का दो फिर घटा रहे हैं तो माइनस का तेरह हो जा रहा है, है कि नहीं, माइनस का तेरह हो जा रहा है, अर्थात यहाँ भी कितना माइनस का दो घट रहा है। ठीक है, कितना घट रहा है, माइनस का दो। ऐसे ही घटते जाए घटते जाए घटते जाएगा। ठीक है, तो उससे हमसे मतलब नहीं है, हमको देखना है क्या इनके दोनों टर्मों के बीच का डिफरेंस समान आ रहा है। आप देखो माइनस का सात माइनस दो के बीच का डिफरेंस माइनस का दो, माइनस का नौ माइनस का ग्यारह के बीच का डिफरेंस माइनस का दो, माइनस का ग्यारह माइनस तेरह के बीच का डिफरेंस माइनस का दो, तो अर्थात ये भी क्या होगा आपका समांतर श्रेणी में होगा, एपी में होगा। ठीक है मेरे भाई, अब देखिए एक बात यहाँ से समझना, देखो मैं आपको बहुत सारी चीज़ें भी समझाने वाला हूँ, ये बेसिक चीज़ें आपको समझना है, ठीक है। आप देख रहे देख पा रहे हैं, देखो आपको दिख भी रहा है, मैं ऊपर देख ऊपर करता हूँ ताकि आपको दिखे। माइनस पाँच और पाँच के बीच का डिफरेंस कितना है, जीरो। जैसे देखो आप माइनस का पाँच में प्लस जीरो बढ़ाएंगे, ठीक है, कितना आ जाएगा आपका, पाँच ही आएगा। फिर आप पाँच प्लस जीरो करेंगे, फिर आपका पाँच ही आएगा। मतलब इनके जो बीच का डिफरेंस है वो कितना आ रहा है, देखो जीरो ही आ रहा है, कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है, जीरो आ रहा है, जीरो आ रहा है कि नहीं आ रहा? आप कहेंगे जी बिल्कुल आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं आता, कोई तकलीफ नहीं। जीरो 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 बढ़ के पाँच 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 ऐसे लगातार यही चलता जा रहा है, ठीक है। आप कहेंगे जी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है मेरे भाई। अब देखो यहाँ से क्या आपको समझना है, यहाँ से आपको समझना है बहुत सारी बातें। देखो जैसे आप पहला टर्म आप ले रहे हैं, इसको मैं इरेज कर दे रहा हूँ, चार चार का डिफरेंस आ रहा था ना, आपने देख लिया, ठीक है। हम पहले क्वेश्चन की बात करते हैं, एग्जाम्पल आपका पहला, ठीक है। मैं आपसे कहता हूँ सात ग्यारह पंद्रह उन्नीस तेईस लिखा गया था, ठीक है। आप चार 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 बढ़ रहे थे, कॉमन डिफरेंस भी क्या था, समान था, मतलब डिफरेंस आपका क्या था, दोनों टर्म के बीच का डिफरेंस क्या था, समान था। दोस्तों arithmetic progression में जो आपका पहला ये सात लिखा गया है, इसे हम कहते हैं प्रथम टर्म, मतलब पहला पद, ठीक है, प्रथम टर्म या पहला पद, फर्स्ट टर्म, हिंदी में प्रथम पद, क्या कहते हैं मेरे दोस्तों, प्रथम पद कहते हैं। और इस प्रथम पद को हम स्मॉल ए से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं, स्मॉल ए से डिनोट करते हैं। तो मैं आपसे पूछता हूँ मेरे दोस्तों कि इस सीरीज का प्रथम पद क्या है, तो आप कहेंगे सात है। क्या है मेरे भाई, सात, सेवन। मैं आपसे कहता हूँ इस सीरीज का प्रथम पद क्या है, तो आप कहेंगे चार है। ए क्या है आपका, ए प्रथम पद से डिनोट करते हैं, ए क्या है, चार है। मैं आपसे कहता हूँ इस सीरीज, तीसरे वाले सीरीज का प्रथम पद क्या है, तो आप कहेंगे मेरे दोस्तों माइनस का सात है। मैं आपसे कहता हूँ चौथे वाली सीरीज का प्रथम पद क्या है, तो आप कहेंगे मेरे दोस्तों कि ये पाँच है। प्रथम पद कितना है, पाँच है। तो एक बात आपको समझ में आई, एक बात आपको समझ में आई कि प्रथम पद क्या होता है, पहला टर्म क्या होता है, फर्स्ट टर्म क्या होता है। जो आपका पहला टर्म लिखा होगा वही क्या होगा, प्रथम पद होगा, प्रथम पद होगा, ठीक है। अब देखो बात सबसे इंपॉर्टेंट है कि सार्वांतर किसे कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस जिसे आप कहते हैं सार्वांतर हिंदी में, ठीक है, सार्वांतर। इसे हम डी से डिनोट करते हैं, नोटेशन का तरीका डी होता है। इसको कैसे डिनोट करते हैं, देखो सार्वांतर क्या होता है, दो टर्मों के बीच का डिफरेंस ही सार्वांतर होता है। जैसे देखो आप यहाँ पर दोनों टर्मों के बीच का डिफरेंस जब आप निकालेंगे तो मैं आपको बताता हूँ। देखो आप यहाँ पर क्या, यहाँ पर प्रथम पद को आपने ए से डिनोट किया ना, लेकिन यहाँ पर देखो टर्म कितने, एक दो तीन चार पाँच ऐसे जाता रहेगा जाता रहेगा। तो इसे हम कह देते हैं ए वन, इसे टर्म का नाम दे देते हैं ए टू, इसे टर्म का नाम दे देते हैं ए थ्री, इसे टर्म का नाम दे देते हैं ए फोर, इसे टर्म का नाम दे देते हैं ए फाइव, ऐसे लगातार ये भी चलता जाएगा, ठीक है।
एक हमने नोटेशन का तरीका बताया कि अगर आपको एक सीरीज में कह दिया जाए चौथा पद बताओ, तो चौथा पद ये आप कह सकते हैं ए, ए फोर कितना है यहाँ पर उन्नीस दिया गया। अभी यहाँ के लिए समझो, केवल अभी क्वेश्चन के लिए। तीसरा आपको टर्म बताएगा तो पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। आप ऐसे ही कहेंगे ना, आप ऐसे ही कहेंगे ना, आप कहेंगे जी बिल्कुल कहेंगे। देखो कॉमन डिफरेंस आता कैसे, कॉमन डिफरेंस आता कहते हैं कैसे है, आप A two minus A one कराएँ दो टर्मों का, ठीक है, या आप A three minus A two कराएँ, या आप A four minus A three कराएँ, बात बराबर ही होनी चाहिए। देखो अगर आप A two minus A one, मतलब इसको मैं इरेज कर देता हूँ, ठीक है, मतलब A two minus A one का मतलब अगर आप ग्यारह में से ए टू में से ए वन घटा रहे हैं, सात करा रहे हैं, कितना आएगा, चार आएगा। तो यही अगले टर्म में भी होना चाहिए। A three minus A one अगर आप A three minus A two अगर आप करा रहे हैं तो यही चीज़ चार ही आना चाहिए। ए थ्री कितना है आपका पंद्रह, ए टू आपका कितना है ग्यारह, पंद्रह में से ग्यारह जाए कितना आएगा, चार आएगा। यही चीज़ A four minus A three में भी आना चाहिए। देखो ए फोर कितना है आपका उन्नीस है, ए थ्री कितना है पंद्रह है, माइनस कराएंगे कितना आएगा, चार आएगा। तो आप देख रहे हैं कॉमन डिफरेंस क्या होता है कि प्रत्येक दो टर्मों के बीच का डिफरेंस क्या हो, समान रहे। जैसे मैंने आपको बताया था अभी चार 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 क्या रहा था, बढ़ रहा था ना, चार बढ़ रहा था ना, तो वही चीज़ यहाँ पर देखो कॉमन डिफरेंस क्या है, यहाँ भी चार ही आ रहा है, यहाँ भी चार ही आ रहा है, यहाँ भी चार ही आ रहा है। तो कॉमन डिफरेंस क्या होगा प्रत्येक दो टर्म का, अगर आप दूसरे टर्म में से पहला टर्म माइनस कराएंगे, अगर दो टर्म दूसरे में से पहला, दूसरे अगर इन दोनों का देख रहे हैं दूसरे में से पहला, इन दोनों टर्म में देख रहे हैं दूसरे में से पहला, जब आप माइनस कराएंगे, माइनस कराएंगे तो कॉमन डिफरेंस समान आना चाहिए। उसी को हम कहते हैं सार्वांतर, डी से डिनोट करते हैं। पहले में आपका सार्वांतर चार आ रहा था, ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई तकलीफ नहीं है, ठीक है मेरे भाई। अगर हम दूसरे क्वेश्चन ले, मैं आपसे पूछता हूँ कि प्रथम पद दूसरे क्वेश्चन में बताइए, आप प्रथम पद बताइए, प्रथम पद को ए से डिनोट करते हैं, आप प्रथम पद बताइए तो आप कहेंगे सर चार है, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। मैं आपसे कहता हूँ मेरे भाई डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस, कॉमन देखो यहाँ पर अंग्रेजी में कहते हैं कॉमन डिफरेंस, हिंदी में कहते हैं सार्वांतर, और नोटेशन का तरीका क्या होता है, डी होता है। मैं आपसे कहता हूँ कॉमन डिफरेंस बताइए तो आप कहेंगे कि आप चाहे A two minus A one कराओ तो भी बराबर ही है, आप A three minus A two कराओ तो भी बराबर ही है, A A three minus A two कराओ तो भी बराबर ही है, A four minus A three कराएंगे तो भी बराबर बात ही है। तो देखो यहाँ पर आप A two minus A one करा रहे हैं तो दस माइनस चार कितना आया, छः आया। तो A three minus A two भी यही आना चाहिए, मतलब सोलह माइनस दस कराएंगे तो भी चार ही आएगा, सोलह माइनस दस कराएंगे तो भी छः ही आएगा, सॉरी छः ही आएगा, ठीक है। आगे भी आप यही कराएंगे, बाईस में से सोलह घटाएंगे, A four minus A three कराएंगे तो भी आपका कितना छः ही आएगा, ठीक है। तो सार्वांतर निकालना आपने समझ लिया। आइए यहाँ पर भी देखते हैं, दोस्तों मैं आपसे कहता हूं कि प्रथम पद क्या होगा, यहाँ पर आप कहेंगे सर माइनस का सात होगा। मैं आपसे कहता हूँ कॉमन डिफरेंस बताइए, आप कहेंगे कॉमन डिफरेंस कैसे निकलेगा, A two minus A one करा दो, या आप A three minus A two करा दो, या आप A four minus A three करा दो, बात बराबर आनी चाहिए, ठीक है। तो हम देख लेते हैं, अगर हम माइनस नौ में से माइनस नौ में से माइनस का सात घटाएंगे, माइनस नौ में से माइनस का सात घटाएंगे तो ये माइनस ये माइनस प्लस कर देगा, तो कितना आ जाएगा, ये प्लस का सात आ जाएगा। अगर हम A three minus A two कराते हैं तो माइनस का ग्यारह में से माइनस का ग्यारह में से माइनस का नौ घटाएंगे तो प्लस का कितना हो जाएगा, प्लस का नौ हो जाएगा। दोस्तों ए फोर में से अगर हम ए थ्री घटाएंगे तो माइनस का तेरह में से प्लस का कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। घटा रहे हैं ना, माइनस माइनस कितना होगा, प्लस होगा। माइनस का नौ प्लस का सात, थोड़ा जोड़ा घटाना, जोड़ घटा गुणा भाग आना चाहिए, ठीक है, कितना हो जाएगा, माइनस का दो आएगा। यहाँ पर भी देखेंगे तो माइनस का ग्यारह प्लस का नौ कितना, माइनस का दो ही आएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं माइनस का तेरह प्लस का ग्यारह माइनस का दो ही आएगा, अर्थात कॉमन डिफरेंस क्या सबका समान है, तो ये एपी में कहलाएगा, एपी में कहलाएगा क्योंकि कॉमन डिफरेंस देख रहे हो यहाँ पर, कॉमन डिफरेंस देखो यहाँ भी चार आ रहा था, यहाँ भी चार आ रहा था, यहाँ भी चार आ रहा था, तो ये एपी में है। फर्स्ट टर्म सार्वांतर निकालना आपने समझा, यहाँ पर भी आपने फर्स्ट टर्म निकाला, सार्वांतर निकाला, छः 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 आ रहा था, तो यहाँ भी क्या हुआ, एपी में हो गया। एपी में होने के लिए सार्वांतर क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, तभी कहलाएगा कि ये टर्म, ये सीरीज आपकी श्रेणी एपी में है। यहाँ पर भी आपने देखा, यहाँ पर जो कॉमन डिफरेंस आ रहा था, सार्वांतर आ रहा था, वो भी माइनस का दो, माइनस का दो, माइनस का दो, तो अर्थात ये टर्म क्या होगा, ये सीरीज क्या होगी आपकी एपी में होगी। जैसे आप यहाँ पर देखो, ये फोर्थ काम देख रहे हैं, ठीक है, फोर्थ काम देख रहे हैं। मैं आपसे कहता हूँ प्रथम पद बताइए, प्रथम पद फर्स्ट टर्म कितना हो जाएगा, आप कहेंगे भाई भाई फाइव फाइव हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। मैं आपसे कहता हूँ डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस बताइए, तो आप कहेंगे भैया A two minus A one करा लो, या फिर आप A three minus A two करा लो, या आप A three minus A two करा लो, या आप या आप ए फोर माइनस का ए थ्री करा लो, बात बराबर ही आनी चाहिए। तो देखो ए टू माइनस का, जब आप A two minus A one मतलब पाँच माइनस पाँच कराएंगे, पाँच माइनस पाँच कराएंगे, या A four minus A three यहाँ भी पाँच माइनस पाँच कराएंगे, तो आप देख रहे हैं कॉमन डिफरेंस क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। कॉमन डिफरेंस क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। कॉमन डिफरेंस क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। तो अर्थात आपका जो सार्वांतर है वो क्या आया, बराबर आया, जीरो से कोई मतलब नहीं है ना, सार्वांतर तो आपका जीरो आ रहा है ना, सार्वांतर देखो बराबर आ रहा है, बराबर आ रहा है, बराबर आ रहा है, तो अर्थात ये क्या होगा आपका एपी में होगा। तो एक बात आपने समझ पाई कि आप कोई भी आपको सीरीज मिल जाए, सबसे पहले आप क्या करें, प्रथम पद देखें, पहला टर्म क्या है, आप सार्वांतर निकाल लें। सार्वांतर अगर कॉमन डिफरेंस उसका समान है दो तीन पद का आप तीन पद का कम से कम निकाल लें, अगर या दो पद का आप निकाल लें, अगर दो पदों का अगर समान सार्वांतर समान आ रहा है तो वो सीरीज एपी में कहलाएगी। हमें नहीं लगता आपको यहाँ तक कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए, ठीक है मेरे भाई।
अब देखो सौर सार्वांतर, जैसे यहाँ पर देखा, अभी यहाँ पर चार मैंने इरेज किया, चार चार चार, यहाँ पर देखो आप सार्वांतर, जो आप सार्वांतर देख रहे हैं, सार्वांतर जो आप देख रहे हैं वो कैसा था, धनात्मक था, धनात्मक था कि नहीं? देखो प्लस का चार, प्लस का चार, प्लस का चार, बात यहाँ भी वही चीज़ है, प्लस का छः, प्लस का छः, प्लस का छः, सार्वांतर क्या था, धनात्मक था। लेकिन मेरे भाई जब हमने यहाँ पर तीसरा वाला सॉल्यूशन किया, ये देखो माइनस का दो, तो यहाँ पर क्या आ रहा है, सार्वांतर आपका, सार्वांतर, सार्वांतर आपका कितना हो गया, सार्वांतर आपका ऋणात्मक हो गया। क्या हो गया, ऋणात्मक हो गया, ऋणात्मक हो गया। फिर हमने जब चौथा सॉल्व किया तो सार्वांतर आपका कितना हो गया, सार्वांतर आपका कितना हो गया मेरे दोस्तों, सार्वांतर आपका क्या हो गया, शून्य हो गया, शून्य हो गया। तो एक बात आप समझ पाए कि सार्वांतर धनात्मक भी हो सकता है, सार्वांतर ऋणात्मक भी हो सकता है, सार्वांतर आपका शून्य भी हो सकता है, ठीक है। दो तीन बातें आप समझ पाए। श्रेणी किसे कहते हैं, प्रत्येक दो टर्म के बीच का कॉमन डिफरेंस अगर समान है, सार्वांतर समान है तो श्रेणी कहलाएगी। प्रथम पद आपने देखा, ठीक है। फिर इसके बाद आपने कॉमन डिफरेंस निकालना सीखा कि आप अगर कॉमन डिफरेंस निकाल लेते हैं तो ये सीरीज क्या हो जाएगी, श्रेणी, समांतर श्रेणी हो जाएगी। फिर आपने देखा कि चाहे सार्वांतर धनात्मक है, चाहे सर्वांतर ऋणात्मक है, चाहे सार्वांतर आपका शून्य है, समांतर श्रेणी हमेशा अगर बराबर है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, समांतर श्रेणी आपका होगा, आपका कॉमन डिफरेंस सार्वांतर धनात्मक ऋणात्मक शून्य हो सकता है, ठीक है मेरे भाई। अगर यहाँ तक कोई प्रॉब्लम, कोई तकलीफ हो आपको तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको हर एक चीज़ें आपको बताऊँगा, ठीक है मेरे भाई। अगर आप चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। अब इतना बात आप नोट कर लें। अब मैं बताता हूँ आपको कि व्यापक रूप क्या होता है, ठीक है, किसी समांतर श्रेणी का व्यापक रूप जनरल फॉर्म क्या होता है, ठीक है मेरे भाई, नोट कर सकते हैं इसे आप। आइए दोस्तों समझते हैं हम कि समांतर श्रेणी का एपी का आपका व्यापक रूप क्या होता है, जनरल फॉर्म क्या होता है, ठीक है मेरे भाई। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्वेश्चन में आपके इसी एक्सरसाइज में काम में लगेगा। देखो पहली बात तो मैंने आपको फर्स्ट टर्म प्रथम पद बताया, दूसरी बात आपको मैंने सार्वांतर बताया, ठीक है। अगर आप किसी भी समांतर श्रेणी का सार्वांतर निकाल लेते हैं, सार्वांतर अगर बराबर आ रहे हैं, दो तीन टर्म तक आप निकालें, सार्वांतर अगर आपके बराबर आ रहे हैं तो वो समांतर श्रेणी कहलाएगी। यहाँ तक बात क्लियर है, ठीक है। अभी हमने पिछले ही मतलब स्लाइड में आपका ये एग्जाम्पल के थ्रू मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो इस एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपसे कहता हूँ अगर प्रथम पद बताना हो आपको तो क्या कहेंगे आप, आप कहेंगे सात है। मैं आपसे कहता हूँ अगर आपको कॉमन डिफरेंस डी आपको बताना है तो आप क्या करेंगे, आप करेंगे क्या, आप करेंगे ए टू माइनस का ए वन कर लेंगे, A two minus A one कर लेंगे और आप A three minus A two कर लेंगे, हैं। दो टर्मों को आप निकाल लो, अगर बराबर आ रहा है तो समांतर श्रेणी हो जाएगी। आइए ए टू माइनस का ए वन, ग्यारह माइनस का सात कितना आ रहा है आपका, चार आ रहा है। ग्यारह माइनस का सात डायरेक्ट लिखते हैं क्योंकि मैंने आपको बता रखा है ये सब चीज़ें, चार हो गया। ए थ्री माइनस का ए टू, पंद्रह माइनस का ग्यारह कितना आ गया मेरे भाई आपका, चार आ गया, ठीक है। क्या आ गया आपका, चार आ गया। मतलब कॉमन डिफरेंस अगर चार आ रहे हैं, बराबर आ रहे हैं, तो समांतर श्रेणी कहलाएगी। तो आपको ये पता चल गया कि समांतर श्रेणी में है। मैं आपको समझाना क्या चाहता हूँ उसको देखो मेरे दोस्तों। तो आप जानते हैं किसी भी समांतर श्रेणी का व्यापक रूप क्या होता है, जनरल फॉर्म क्या होता है। तो देखो जनरल फॉर्म में हम फर्स्ट टर्म को ए लिखते हैं, द्वितीय टर्म को हम ए प्लस डी लिखते हैं, तृतीय पद को हम ए प्लस टू डी लिखते हैं जनरल फॉर्म में, फोर्थ टर्म को हम लिखते हैं ए प्लस थ्री डी लिखते हैं। ऐसे ये चलता जाता है, ठीक है। हम एनथ टर्म की बात अभी नहीं कर रहे हैं। एनवा पद जो आपने सुना होगा कभी, एनवा पद, हम उसकी बात नहीं करेंगे क्योंकि एक्सरसाइज में उसका कोई काम नहीं है। प्रश्नावली 5.1 में इसका कोई काम एनवे पद का है ही नहीं। एनवे पद का जब काम प्रश्नावली 5.2 में लगेगा तो वहाँ से पूरा डिटेल से बताऊंगा, ठीक है। तो एनवे पद की बात अभी हम नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो समांतर श्रेणी का व्यापक रूप अगर आप देखेंगे, एनवे पद की हम बात नहीं कर रहे हैं, मैंने आपको पहले ही बताया। तो प्रथम पद क्या होगा आपका, ए, द्वितीय पद ए प्लस डी, तृतीय पद ए प्लस टू डी, चतुर्थ फोर्थ पद आपका ए प्लस थ्री डी, ठीक है। प्रूफ कैसे करोगे, कैसे हम मान लें कि ये चीज़ें सही होती हैं, तो आइए समझते हैं। मैंने आपसे कहा मेरे भी प्रथम पद क्या होता है, ए होता है। तो मान लेते हैं ये आपकी श्रेणी है, तो प्रथम पद क्या होगा, इसमें सात होगा, आप कहोगे जी बिल्कुल होगा। आपने कहा कि general form A plus D होता है, हम कैसे मान लें? देखो मेरे भाई, प्रथम पद ए प्लस डी, द्वितीय टर्म आपका ए प्लस डी होगा, तो इसका मतलब अगर ये मैं आपसे कहा था, मैंने आपसे कहा था ये ए वन ले लेते हैं, इसे ए टू ले लेते हैं, इसे आपको ए थ्री ले लेते हैं, इसे आपका ए फोर ले लेते हैं, इसे आपका ए फाइव ले लेते हैं, ऐसे ही चलते हैं ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप देख रहे हैं ए प्लस डी, तो पहला पद क्या था सात, देखो सात है ना, तो सात लिख दो, प्लस का डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस कितना है चार आ रहा है, तो सात प्लस का चार हो गया। देखो यहाँ पर सात आया, सात चार ग्यारह आया। देखो प्रथम पद ए वन सात आ गया, द्वितीय टर्म ए टू ग्यारह आ गया, तो इसका मतलब आगे पंद्रह उन्नीस तेईस ऐसे आना चाहिए। आइए A plus two D, A क्या है आपका सात, टू इंटू में डी कॉमन डिफरेंस चार, देखो यहाँ पर चार दुनाई आठ और आठ सात पंद्रह, कितना हो गया पंद्रह हो गया। देखो तृतीय पद कितना आ गया आपका पंद्रह आ गया, तो ये ये बात यहाँ पर भी ऐसे अप्लाई होनी चाहिए। ए कितना है आपका सात है, थ्री इंटू में डी कितना है आपका चार है, तो चार तिहाई बारह और बारह सात उन्नीस, तो कितना आ गया मेरे भाई चतुर्थ पद आपका आ गया उन्नीस, सॉरी उन्नीस आ गया, ठीक है मेरे भाई। तो फोर्थ टर्म आपका कितना आया उन्नीस आया, देखो फोर्थ टर्म उन्नीस आएगा, ऐसे आप करते चले जाएंगे। चौथा पद ए प्लस टी, चौथा पद आपका ए प्लस थ्री डी है, तीन डी है, ठीक है।
तो आप यहाँ से बता नहीं सकते हैं कि अगर मैं आपसे पूछता हूँ पांचवा पद बताइए तो आप क्या लिख सकते हैं, ए प्लस चार डी है भाई, ए प्लस चार डी। देखो पहला पद ए, दूसरा पद ए प्लस डी, तीसरा पद ए प्लस टू डी, चौथा पद ए प्लस थ्री डी। जो पद आप लेंगे उसमें से एक कम करके डी के साथ जोड़ दो। जैसे आप पांचवा पद ले रहे हैं, पांचवा पद तो ए प्लस चार डी, पाँच है ना, पाँच है ना, पांचवा पद देख रहे हो ना, तो चार डी। अगर मैं आपसे कहता हूँ कि छठवां पद बताइए तो आप कहेंगे ए प्लस पाँच डी। देखो अगर मैं आपसे कहता हूँ छठवां पद बताइए तो ए प्लस पाँच डी। अगर मैं आपसे कहता हूँ सतहत्तरवां पद बताइए तो क्या हो जाएगा, ए प्लस छिहत्तर डी, मतलब इसका एक कम करके आप डी के साथ जोड़ दो। मैं आपसे कहता हूँ कि तीसवां पद बताइए तो आप कहेंगे कि ए प्लस उनतीस डी, यही तो होगा, आप कहोगे जी बिल्कुल होगा, ए प्लस उनतीस डी हो जाएगा। तो मतलब कोई भी आपसे पद कहा जाए तो आप ऐसे निकाल सकते हैं यहाँ से, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। इसको हम और डिटेल तरीके से जब हम पढ़ेंगे प्रश्नावली 5.2 तो वहाँ पर और अच्छे से बात करेंगे, ठीक है। यहाँ पर तो मैंने आपको बताया कि व्यापक रूप में आप कैसे इसको लिख सकते हैं। पहला पद ए प्लस डी, दूसरा पद ए प्लस टू डी, तीसरा पद ए प्लस थ्री डी, सॉरी तीसरा पद ए प्लस टू डी, चौथा पद ए प्लस थ्री डी, पांचवा पद ए प्लस फोर डी, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। मतलब जो पद आपसे पूछे, पांचवा पूछा है चार डी, छठा पूछा है तो ए प्लस पाँच डी, सातवां पूछा है तो ए प्लस छः डी, एक कम करके आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो व्यापक रूप भी हमें लगता है आपको समझ में आया होगा। अब देखो इंट्रोडक्शन पार्ट आपका खत्म होता है, इतना इंट्रोडक्शन आपकी प्रश्नावली 5.1 के लिए इनफ है, कोई प्रॉब्लम यहाँ पर आपको नहीं है, ठीक है। तो इसको आप नोट करें, फिर हम क्वेश्चन देखेंगे, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं आपके। आइए दोस्तों क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं हम। प्रश्नावली आपका पार्ट 5.1 है। क्वेश्चन नंबर पहला क्या है, देखो क्वेश्चन नंबर पहला जो है वो आपका वर्ड प्रॉब्लम टाइप के क्वेश्चन हैं। कहता है कि निम्नलिखित स्थितियों में से किन स्थितियों में संबद्ध संख्याओं की सूची एपी में है और क्यों। इसमें क्वेश्चन आपके चार क्वेश्चन दिए गए हैं। इसमें कहा गया है कि जो क्वेश्चन दिए हैं वो क्या एपी में हैं, अगर एपी में हैं तो क्यों हैं, इसी को आपको बताना है, ठीक है। आइए पहला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रत्येक किलोमीटर के बाद का टैक्सी का किराया, जबकि प्रथम किलोमीटर के लिए किराया पंद्रह रुपया है और प्रत्येक अतिरिक्त किलोमीटर के लिए किराया आठ रुपया है, ठीक है। देखो प्रत्येक किलोमीटर के लिए टैक्सी का किराया आपको बताना है। यहाँ पर कह रहा है कि जबकि प्रथम किलोमीटर के लिए टैक्सी का किराया पंद्रह रुपये, मतलब आप जब एक किलोमीटर जाएंगे तो पंद्रह रुपये आपको देना पड़ेगा, लेकिन आप उसके अतिरिक्त अगर एक किलोमीटर हो जाते हैं, फिर एक किलोमीटर जाते हैं, फिर और एक किलोमीटर जाते हैं, उसके अतिरिक्त तो आठ रुपये और पे करना पड़ेगा। देखो कैसे कह रहा है, कह रहा है मान लेते हैं ये आपकी सड़क है, ठीक है, ये यहाँ से आपने चलना स्टार्ट किया, यहाँ पर एक किलोमीटर, ये एक किलोमीटर है आपका, ठीक है। तो यहाँ तक अगर आप जाते हैं तो आपको देना पड़ता है पंद्रह रुपया। कितना रुपया? पंद्रह रुपया, ठीक है।
पंद्रह रुपया देना पड़ता है। अब कह रहा है कि जब आप अतिरिक्त, मान लो ये दो किलोमीटर हुआ, यहाँ पर तीन किलोमीटर हुआ, यहाँ पर चार किलोमीटर हुआ, तो जब आप अतिरिक्त जाएंगे तो पंद्रह में आठ जोड़ आठ जुड़ेगा, फिर आप अतिरिक्त जाएंगे तो पंद्रह में आठ तेईस हो जाएगा, फिर आपका आठ जुड़ जाएगा, फिर तेईस में फिर आठ इकतीस हो जाएगा, फिर आपका आठ जुड़ जाएगा, मतलब इस तरह से आपका चलेगा। लेकिन अभी तो हम ओरली कर ले रहे हैं ना ऐसे ऐसे। वो क्या कह रहा है, वो कहना चाहता है कि जब आप एक किलोमीटर जाएंगे तो पंद्रह रुपये किराया लगेगा और अतिरिक्त चलेंगे तो आठ आठ रुपये ऐड होता जाएगा, ठीक है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। सॉल्व कैसे करेंगे, कैसे दिखाएंगे हम, तो आइए समझते हैं। सॉल्व कैसे करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे चूँकि चूँकि हमें पता है कि प्रथम, देखो प्रथम किलोमीटर के लिए किराया कितना है, पंद्रह रुपये, तो लिखेंगे यही चीज़ ना, प्रथम किलोमीटर, प्रथम किलोमीटर के लिए किराया, प्रथम किलोमीटर के लिए किराया कितना मेरे भाई आपका पंद्रह रुपया है। कितना रुपया है, पंद्रह रुपया, पंद्रह रुपया है मेरे भाई। इसी को हम मान लेते हैं पहला पद ए वन, हम मान लेते हैं ये पंद्रह है, ठीक है, इसी को हम मान लेंगे पहला पद, या आप यहाँ पर स्टार्टिंग में ही लिख लें माना, ठीक है, माना ऐसे लिख लें, माना प्रथम किलोमीटर के लिए किराया पंद्रह रुपया है, तो हम ए वन बराबर कितना ले लेंगे, पंद्रह रुपया ले लेंगे, ठीक है। ए वन कितना हो गया, पंद्रह हो गया। अब हम बात करते हैं द्वितीय किलोमीटर के लिए। जैसे एक किलोमीटर का तो हमें पंद्रह पता था, अब द्वितीय किलोमीटर मतलब जैसे हम एक किलोमीटर और जाना है, एक किलोमीटर के बाद एक किलोमीटर और जाना है, तो हम क्या करेंगे, हम द्वितीय किलोमीटर के लिए किराया लेंगे। जब द्वितीय, यहाँ पर आप लिख सकते हैं, इसलिए द्वितीय किलोमीटर के लिए किराया कितना हो जाएगा बता सकते हैं आप मेरे भाई, द्वितीय किलोमीटर के लिए किराया कितना हो जाएगा। हम द्वितीय के लिए हम टर्म ए टू मान लेते हैं, ए टू द्वितीय टर्म के लिए, ठीक है। द्वितीय टर्म के लिए हमने क्या ले लिया, ए टू ले लिया। आप देख रहे हैं कि जब वो पंद्रह रुपये के बाद दूसरे किलोमीटर पे जाएगा तो आठ रुपये देना पड़ेगा, मतलब कि आप ए वन में जब आप आठ ऐड करेंगे तो आप द्वितीय किलोमीटर पर पहुंचेंगे। मतलब एक किलोमीटर के लिए पंद्रह रुपये देता था और दूसरे किलोमीटर के लिए आठ रुपये अतिरिक्त देना पड़ेगा, मतलब पंद्रह के बाद आप आठ जा रहे हैं, मतलब कि पंद्रह रुपया तो आपका एक किलोमीटर का फीस है, जब अगले किलोमीटर में जाएंगे तो आठ रुपये आपको और देना पड़ेगा, मतलब आपको कुल मिला के तेईस रुपया देना पड़ेगा। तो द्वितीय किलोमीटर के लिए किराया कितना हो गया, तेईस रुपया हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे ओरली भी कर सकते हैं, लेकिन लिखने के लिए तो लिखना पड़ेगा, है कि नहीं। अब देखो देखो कोई भी आपको अगर एपी में दिखाना तो तीन पद तो आप निकालो, तीन पद तक, तो प्रथम पद हो गया, द्वितीय पद हो गया, अब तीसरा पद कैसे निकलेगा देखो। अब इसलिए तृतीय लिखना पड़ेगा, ठीक है, तृतीय किलोमीटर के लिए किराया। तो ए थ्री से हम डिनोट करेंगे ना, ए थ्री से, तो क्या हो जाएगा, देखो यहाँ तक मान लो अब वो आ गया है, यहाँ तक आ गया। अब यहाँ तक कितना उसने दिया, तेईस रुपया। अब फिर वो तीन तृतीय किलोमीटर के लिए जा रहा है, तो क्या करोगे आप, ए टू प्लस का आठ कर दोगे, है कि नहीं। यहाँ तक जब आया है तो यहाँ तक उसने तेईस रुपया पे किया, अब उसको आगे भी जाना है, तो मतलब हम जब ए टू में यहाँ तक जितना पे किया था, यहाँ तक पे आपको तेईस रुपया करना पड़ेगा, उसके बाद आपको आठ और करना पड़ेगा, तीन किलोमीटर जाना है, तो ए टू में हम आठ ऐड कर देंगे, मतलब ए टू आपका कितना है, ए टू आपका तेईस रुपया है, तो तेईस प्लस का आठ ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, इकतीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, देखो आठ तीन ग्यारह के एक और दो एक तीन, मतलब जब आप तीसरे किलोमीटर तक जाएंगे तो आपको इकतीस रुपया पे करना पड़ेगा। आप चाहे लिखें चाहे नहीं, आपको एपी में दिखाना है, ठीक है। बात क्लियर हो गई। चौथा पद पाँचवा पद आपको नहीं निकालना है। क्यों नहीं निकालना है, क्योंकि आपको अगर तीन पद पता चल गए तो आप यहाँ से कॉमन डिफरेंस ले सकते हैं। अब मैं आपसे कहता हूँ कॉमन डिफरेंस बताइए, कॉमन डिफरेंस सार्वांतर, सार्वांतर तीन पद आपको पता चल गए ना, अब कम से कम सार्वांतर तो आप निकालने लायक हो गए हैं। सार्वांतर डी कैसे निकलेगा, आप A two minus A one कराएँ, आप A three minus A two कराएँ, अगर बराबर आया तो ये ए पी में होगा, है भाई। ए टू कराएँ, ठीक है, A three minus A two कराएँ। एक सेकंड में देख रहा हूँ आपको दिख रहा है कि नहीं, हाँ दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। देखो A two minus A one कराएंगे जब आप, A two minus A one, A two कितना है आपका तेईस है, कितना है आपका तेईस, माइनस ए वन कितना है पंद्रह, बराबर ए थ्री कितना है आपका, ए थ्री, ए थ्री आपका ये इकतीस, माइनस ए टू कितना है आपका तेईस, ये देखो, ठीक है। तो आप जब तेईस में से पंद्रह निकालेंगे तो पाँच तीन आठ आएगा, और ये भी आपका तेईस सात एक आठ आएगा, ठीक है। तो कॉमन डिफरेंस कितना आया आपका, बराबर आया। कॉमन डिफरेंस कितना आया, बराबर आया। अर्थात अगर कॉमन डिफरेंस बराबर आ रहा है तो जो आपका टर्म दिया गया है, जो आपने मतलब क्वेश्चन दिया गया है, ये कैसा होगा, एपी में होगा। तो आप लिखेंगे कि चूंकि सार्वांतर कॉमन डिफरेंस, ठीक है, सार्वांतर समान है, सार्वांतर समान है। देखो आपको ऐसा चेक करना हो ना कि क्या ये एपी में है क्या नहीं, मेरी बातों को समझना। अगर आपको चेक करना है कि ये टर्म एपी में है या नहीं है तो आप कम से कम तीन पद निकालो, और तीन पद निकालने के बाद आप उनका कॉमन डिफरेंस निकालो। अगर दोनों पद बराबर आ जा रहे हैं, जैसे यहाँ पर देखा आपने आठ आठ बराबर आ गया, सार्वांतर क्या हो गया, बराबर आ गया, सार्वांतर क्या हो गया, बराबर आ गया, तो इसलिए यह एक समांतर यह एक समांतर श्रेणी है, ठीक है मेरे भाई। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। इतना प्रॉपर आपको तो लिखना ही पड़ेगा। अगर आप इतना लिखते हैं तो आपको एकदम बढ़िया नंबर, पाँच नंबर में क्वेश्चन आएगा तो एकदम बढ़िया से देगा आपको, ठीक है। तो नोट कर सकते हैं इसे आप, कोई प्रॉब्लम कोई तकलीफ हो तो कमेंट सेक्शन में आप छोड़ सकते हैं, ठीक है मेरे भाई, नोट कर लीजिए। आइए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आपका कौन सा है, दूसरा, ठीक है। पहले का दूसरा पार्ट है, क्या कह, कह क्या रहा है कि किसी बेलन में उपस्थित हवा की मात्रा, जबकि वायु निकालने वाला पंप प्रत्येक बार बेलन की शेष हवा का एक बटे चार भाग बाहर निकाल देता है, ठीक है मेरे भाई। क्वेश्चन आपको करना क्या, क्वेश्चन में यही करना है कि आपको ये क्वेश्चन बताना है एपी में है, अगर एपी में है तो क्यों एपी में है, तो आप कब निकाल पाएंगे, जब क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे, है कि नहीं, यही तो बात होगी। करेंगे कैसे, देखो मेरे भाई आसान सा क्वेश्चन है। देखो मैं आपसे कहना चाहता हूँ, क्वेश्चन पहले समझिए, किसी बेलन में उपस्थित हवा की मात्रा, किसी बे, कोई बेलन है सिलेंड्रिकल शेप है, उसमें हवा भरा हुआ है, जैसे आपका गैस होता है, गैस, गैस सिलेंडर होता है, उसमें क्या गैस भरा होता है, तो कोई गैस, कोई सिलेंडर है उसमें हवा भरा हुआ है, ठीक है। जबकि वायु निकालने वाला पंप, कोई वायु निकालने वाला कोई पंप है, वो प्रत्येक बार बेलन की शेष हवा का एक बटे चार भाग बाहर निकाल दे, मतलब आप जि-, मतलब कोई पंप होगा वो एक बार में जितना उसमें सिलेंडर में शेष हवा है उसका एक बटे चार भाग बाहर निकाल दे रहा है, ठीक है। तो आइए बात, बात को समझते हैं। देखो हम करेंगे क्या कि मान लेते हैं, ठीक है, चूंकि माना, अब देखो हमको ये नहीं पता है कि बेलन में कितनी हवा है, हमको ये तो पता नहीं ना बेलन में कितनी हवा, हमको पता ही नहीं भाई। तो हम क्या करेंगे, मान लेते हैं कि बेलन में उपस्थित, माना बेलन में उपस्थित, बेलन में उपस्थित हवा की मात्रा, हवा की मात्रा हम ले लेते हैं यक्स, ठीक है। हम मान लेते हैं कि बेलन में जो हवा है वो एक्स है और इसी एक्स को हम पहला पद मान लेते हैं, मतलब ए वन। क्या मान लेते हैं मेरे दोस्तों, ए वन। इसी को हम क्या मान लेते हैं, ए वन, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमने मान लिया कि बेलन में जो हवा है उसका मात्रा एक्स है और उसको हमने ए वन मान लिया, प्रथम पद मान लिया, ठीक है मेरे भाई। अब ये क्वेश्चन कह रहा है प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार, ठीक है, प्रश्नानुसार अगर हम बात करें, क्या बात करें, बात कह रहा है वो कि प्रत्येक बार जो है वायु निकालने वाला एक पंप है वो प्रत्येक बार शेष हवा का एक बटे चार भाग बाहर निकाल देता है। तो हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे कि चूंकि प्रत्येक बार, चूंकि प्रत्येक बार, चूंकि प्रत्येक बार, चूंकि प्रत्येक बार बेलन की शेष मतलब निकाली गई हवा, ठीक है, चूंकि प्रत्येक बार निकाली गई वायु की मात्रा, चूंकि प्रत्येक बार निकाली गई वायु की मात्रा, निकाली गई वायु की मात्रा, ठीक है, कितना है कि वो मतलब प्रत्येक बार क्या हो रही है कि शेष हवा का एक बटे चार बाहर निकाल दे रही, एक बटे चार भाग बाहर निकाल रही, मतलब हवा का एक बटे, देखो बात को समझना, लैंग्वेज को समझना, वो कह रहा है कि जबकि वायु निकालने वाला पंप प्रत्येक बार बेलन की शेष हवा, देखो यहाँ पर लिखा गया शेष हवा का एक बटे चार भाग बाहर निकाल दे रहा है। तो हमने माना है कि बेलन में जो हवा शेष हवा है वो एक्स है, अब उसका बेलन में जो हवा है उसका एक बटे चार भाग बाहर निकाल रही है, मतलब कि अगर हवा एक्स है तो एक्स का एक बटे चार भाग, एक्स बटे चार भाग। जैसे आपके पिताजी ने कहा आपके पास सौ रुपया है, आपके पास सौ रुपया टोटल है, आप अपने सौ रुपये का जो शेष आपके पास सौ रुपया उसका आप एक बटे चार भाग अपने भाई को दे दो, मतलब सौ का चार तो कितना, पच्चीस रुपया आप अपने भाई को दे दो। आपके पिताजी ने कहा पचास रुपया इसका, इसका आप, इसका आप एक बटे दो भाग अपने किसको दे दो, भाई को दे दो, आप कितना देंगे, पच्चीस दे देंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं कि अगर शेष हवा कह रहा है, शेष हवा एक्स है, उसका एक बटे चार भाग तो एक्स बटे चार भाग समझ सकते हैं, ठीक है। ये तो आपका बेसिक था, मैंने आपको बताई बताने के लिए, ठीक है मेरे भाई। अब बात करते हैं, देखो प्रथम पद तो हमें पता चल गया, लेकिन अभी हमें दो पद और निकाले हैं, तभी तो हम बता पाएंगे कि ये डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस समान होगा या नहीं होगा, ये एपी में होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो देखो अब क्या लिखेंगे हम, अब लिखेंगे हम कि प्रथम, इसलिए प्रथम बार के बाद, प्रथम बार के बाद, प्रथम बार के बाद निकाली, प्रथम बार के बाद बेलन में, अच्छा लिखा गया तो क्वेश्चन, बेलन में वायु, प्रथम बार के बाद बेलन, बेलन में वायु, ठीक है। क्वेश्चन लिखा गया, देखो पहले मैं क्या करता था, पहले क्वेश्चन लगाता था ना, यहाँ बोर्ड पर आपको दिखता था, मैंने सोचा क्वेश्चन लिखा ही नहीं गया, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। देखो कह रहा है कि प्रथम बार के बाद, प्रथम बार के बाद बेलन में वायु कितना हो जाएगा। देखो प्रथम बार के बाद मतलब अगर मान लो बेलन में पहला पद हमने इससे माना तो बेलन में उपस्थित मात्रा एक्स है और एक बटे चार भाग बाहर निकल गया, तो अब बचा कितना, अगर एक्स है और एक बटे चार आप बाहर निकाल रहे हैं तो एक्स था, एक्स आपका टोटल हवा था, उसका हमने मान लो पहली बार प्रेस किया, एक बटे चार भाग बाहर निकला, मतलब एक्स का आप एक्स बटे एक बटे चार, मतलब एक्स का आप एक्स बटे चार बाहर निकाल देंगे तो कितना आ जाएगा ये, ये आपका आ जाएगा तीन एक्स बटे चार, और इसी को आप मानेंगे दूसरा पद। कौन सा पद, दूसरा पद मतलब देखो फिर से समझो, ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है कि प्रथम बार के बाद बेलन में वायु, मतलब कि उसने प्रेस किया तो बेलन में हवा कितना था, बेलन में हवा एक्स था, और एक्स का उसने एक्स बटे चार बाहर, एक्स बटे चार भाग बाहर निकाला तो बचा कितना, एक्स में से आप एक्स बटे चार घटा देंगे तो तीन एक्स बटे चार आएगा। अब वायु आपका बच गया तीन एक्स बटे चार, ठीक है। इसको आप देखें अब, अब फिर से वो प्रेस करता है, ठीक है, तो द्वितीय बार के बाद, द्वितीय बार के बाद बेलन में वायु, द्वितीय बार के बाद बेलन में वायु। देखो मेरे भाई, इस क्वेश्चन को आपको यहीं पर लॉजिकल क्वेश्चन है, इसको यहाँ पर समझना पड़ेगा कि अब बेलन में कितनी वायु बची हुई है, तो तीन एक्स बटे में चार, क्योंकि देखो एक्स का उसने एक्स बटे चार निकाल दिया तो बेलन में वायु की मात्रा, बेलन में कितना वायु बचा है, तीन एक्स बटे में चार। तो अब जब वो दूसरी बार प्रेस करेगा, ठीक है, दूसरी बार में प्रेस करेगा तो कितने, कितना वो निकालेगा, वो निकालेगा तीन एक्स बटे चार, इतना बचा हुआ है, इतना बचा हुआ है ना, बेलन में मात्रा एक तीन एक्स बटे चार है और इसी का वो एक बटे चार बाहर निकालेगा, मतलब तीन एक्स बटे चार का वो एक बटे चार भाग बाहर निकाल रहा है। यही बात आपको समझना है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर समझा क्या आपने था कि बेलन में मात्रा एक्स थी, उसका एक्स बटे चार उसने निकाल दिया, ठीक है। यहाँ पर बेलन में मात्रा कितनी बची, बेलन में मात्रा बची है तीन एक्स बटे चार, और इसी का वो एक बटे चार भाग बाहर निकालेगा, मतलब तीन एक्स बटे चार का वो एक बटे चार भाग बाहर निकालेगा, ठीक है। तो कितना आएगा ये देखो, तीन एक्स बटे चार माइनस का तीन एक्स गुणे में एक तो तीन एक्स हो जाएगा और चार चौके सोलह। इसको जब आप कैलकुलेट करेंगे तो देखना पड़ेगा आपको कैलकुलेट करने पर, ये देखो एलसीएम कितना आ जाएगा आपका, एलसीएम आ जाएगा सोलह और चार चौके सोलह, तो चार तीन बारह, बारह में से तीन एक्स जाएगा, ये आ जाएगा आपका नौ एक्स, ठीक है, कितना आ गया नौ एक्स। और इसी को आप मान लेंगे तृतीय पद, कौन सा पद, तृतीय पद। देखो आपको दिख रहा है कि नहीं, एक सेकेंड, हाँ दिख रहा है, यहाँ पर अभी भी स्पेस बहुत है। तो ये आपका आ गया तृतीय पद। अब देखो हमको प्रथम पद पता चल गया, द्वितीय पद पता चल गया, तृतीय पद पता चल गया। अब हम बता सकते हैं कि ये एपी में है कि नहीं, क्यों, हम सार्वांतर निकाल लेंगे। देखो सार्वांतर आप निकालना जानते हैं, सार्वांतर कैसे निकलेगा, डी, डी निकलेगा A two minus A one करा दें या आप A three minus A two करा दें, दोनों बराबर आना चाहिए। आप कहेंगे जी बिल्कुल बराबर आना चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई तकलीफ नहीं, ठीक है। देखो A two minus A one कराओ, A two minus A one कराएंगे तो ये ए टू आपका ये तीन एक्स बटे में चार, तीन एक्स बटे में चार माइनस का ए वन आपका ए वन है, ए वन आपका क्या एक्स है, ए वन आपका एक्स है। तो आप जब कराएंगे तो देखो यहाँ पर चार एक्स हो जाएगा, तीन एक्स माइनस का चार एक्स, तीन एक्स माइनस का चार एक्स में से जाएगा तो आ जाएगा माइनस का एक्स बटे में चार। कैलकुलेट करके देखना। हम देखो ये इसकी बात तो हो गई, A two minus A one की बात तो हो गई। अब इसको चाहे हम इरेज कर देते हैं थोड़ा सा, यहीं आपको बता देते हैं क्योंकि आपको क्या पता नीचे ना दिखे। तो अब देखो A two minus A three minus का ए टू भी बराबर आना चाहिए, देखते हैं ए थ्री कितना है आपका नौ एक्स बटे में सोलह ए टू कितना है आपका तीन एक्स बटे में चार, एल सी एम कितना हो जाएगा सोलह, तो ये आपका आ जाएगा नौ एक्स माइनस का चार चौके सोलह, चार और चार तीन बारह, मतलब बारह एक्स, मतलब माइनस का तीन एक्स बटे में सोलह। तो आप देख रहे हैं मेरे भाई कि सार्वांतर जो आप निकाल रहे हैं A two minus A one का, यहाँ पर माइनस का एक्स बटे में चार आ रहा है, और दूसरा आपने सार्वांतर जब निकाला A three minus A two का, तो माइनस का तीन एक्स बटे में सोलह आ रहा है, तो अर्थात सार्वांतर बराबर नहीं है। तो यहाँ पर आप लिखेंगे चूँकि सार्वांतर क्या है, सार्वांतर असमान है, बराबर नहीं है, असमान है, असमान है, इसलिए यह एपी मतलब समांतर श्रेणी नहीं है, ये समांतर श्रेणी नहीं होगी। ठीक है मेरे भाई, बात क्लियर है, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये क्वेश्चन कंसेप्चुअल था, आपको समझने वाला था, ठीक है, तो इसलिए मैंने आपको थोड़ा टाइम लेकर भी बताया, तो इसको आप नोट कर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम हो, तकलीफ हो तो कमेंट सेक्शन में आप छोड़ सकते हैं। आइए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आपका तीसरा है, ठीक है, थर्ड पार्ट है, ये थर्ड पार्ट है, इसी को हमको समझना है, ठीक है मेरे भाई। देखो, प्रत्येक मीटर की खुदाई के बाद एक कुआँ खोदने में आई लागत, जबकि प्रथम मीटर खुदाई की लागत डेढ़ सौ रुपया है और बाद में प्रत्येक मीटर खुदाई की लागत पचास रुपया बढ़ती जाती है, ठीक है। पहला क्वेश्चन अगर आपने समझा था बहुत ही अच्छे तरीके से, तो ये क्वेश्चन बहुत ही ईजी है, सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। देखो कैसे सॉल्व होगा, पढ़ो क्वेश्चन। देखिए मेरे भाई, प्रत्येक मीटर की खुदाई के बाद एक कुआँ खोदने में आई लागत, जबकि प्रथम किलोमीटर की लागत डेढ़ सौ रुपया और बाद में प्रत्येक मीटर खुदाई की लागत कितनी, पचास बढ़ती जाती है। देखो जैसे ही आपका कुआँ है, क्या है आपका ये, ये एक कुआँ है, ठीक है। कुएँ में होता ये है मेरे दोस्तों, कहता है कि जब एक मीटर खोदते हैं, एक मीटर फिर दो मीटर मान लो, ठीक है, फिर इस तरह से तीन मीटर, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। तो एक मीटर जब वो खोदते हैं तो एक सौ पचास रुपया उनका खर्च होता है, एक सौ पचास रुपया खर्च होता है। अब कह रहे हैं प्रत्येक मीटर, प्रत्येक मीटर खुदाई के बाद लागत, अब जैसे जैसे आएंगे तो पचास रुपया प्लस बढ़ता जाएगा, फिर यहाँ भी पचास रुपया ऐसे बढ़ता जाएगा, ठीक है, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा। तो बताना है आपको क्या ये एपी में है, अगर एपी में है तो क्यों एपी में है। देखिए मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि अगर हम माने, देखो हम मान लेते हैं, माना, क्योंकि क्वेश्चन ही कहा गया है कि खोदने में आई लागत प्रथम मीटर खुदाई की लागत डेढ़ सौ रुपया, तो मान लेते हैं माना प्रथम मीटर खुदाई प्रथम मीटर खुदाई में लागत कितना हो जाएगा आपका एक सौ पचास रुपया, एक सौ पचास रुपया हो जाएगा आपको जी बिल्कुल हो जाएगा। और इसी एक सौ पचास को हम ए वन पहला पद मान ले रहे हैं, पहला पद मान ले रहे हैं, ठीक है मेरे भैया, आपको जी बिल्कुल मान ले रहे हैं। इसी प्रकार से द्वितीय मीटर खुदाई में आई लागत अगर हम बात करते हैं, अगर पहला क्वेश्चन आपने समझा तो बहुत आसान हो जाएगा। तो इसलिए द्वितीय, द्वितीय मीटर में, द्वितीय मीटर खुदाई, द्वितीय मीटर खुदाई में लागत, में लागत कितनी लगेगी बताओ। आपको पता होना चाहिए कि अगर एक मीटर खोद रहा है पचास रुपये में तो अगला एक मीटर खोदते कितना खोदेगा, तो एक मीटर जैसे जैसे बढ़ता जाएगा, मतलब प्रत्येक एक मीटर, मतलब प्रत्येक मीटर खुदाई की लागत पचास रुपये बढ़ती जाएगी। तो अर्थात अगर वो यहाँ से यहाँ तक पचास रुपये में खोद रहा है तो फिर यहाँ से यहाँ तक जैसे एक मीटर और खोदेगा तो पचास रुपये बढ़ेगा, मतलब पचास, एक सौ पचास में पचास आपका और जुड़ जाएगा, मतलब दो सौ रुपये उसको लगेगा और खोदने में, ठीक है, दो सौ रुपये लगेगा। तो इसी प्रकार से अर्थात मतलब क्या हुआ कि ए वन में प्लस का आपका पचास होगा, ए वन में कितना होगा, प्लस का पचास होगा, और यही आपका क्या हो जाएगा, यही आपका क्या हो जाएगा, दूसरा टर्म होगा मेरे दोस्तों, ठीक है, यही आपका दूसरा टर्म होगा। और अगर दूसरा टर्म होगा तो ए वन की वैल्यू आपकी एक सौ पचास है, ए वन की वैल्यू एक सौ पचास है और प्लस का पचास जोड़ देंगे तो ये आपका हो जाएगा दो सौ। तो तृतीय पद निकालेंगे अगर हम, तो यही बात वहाँ पर भी लिखेंगे, तृतीय मीटर खुदाई में लागत यह आपका कितना हो जाएगा, ए टू प्लस का पचास हो जाएगा। देखो अगर तृतीय किलोमीटर में आप आते हैं तो यहाँ से मतलब एक सौ पचास रुपये तो आपको देना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन यहाँ भी यहाँ का जो पचास लगेगा और प्लस यहाँ तक आने में पचास लगेगा, मतलब पचास पचास ये सौ हो जाएगा और सौ और डेढ़ सौ कितना हो जाएगा, ढाई सौ। अर्थात ए टू कितना था आपका दो सौ, ए टू कितना है दो सौ और पचास आपको और देना पड़ेगा, अर्थात आपको ढाई सौ रुपये उसे देना पड़ेगा, ठीक है, तृतीय किलोमीटर खुदाई में मीटर में है, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा ए थ्री। अब आपको देखना है कि क्या, क्या सार्वांतर निकालना पड़ेगा, तो देखना है क्या सार्वांतर समान है, अगर सार्वांतर समान है तो ए पी में है। तो सार्वांतर आप कैसे निकालते हैं, सार्व अंतर डी बराबर ए टू माइनस का ए वन करें या आप ए थ्री माइनस का ए टू करें, तीन पद हम निकाल लेते हैं तो आसानी से हो जाता है। ए टू माइनस का ए वन, ए टू कितना है आपका दो सौ, माइनस का ए वन कराएंगे तो एक सौ पचास, तो ये आपका हो गया पचास, ठीक है, ये क्या हो गया आपका पचास हो गया। अगर हम बात करते हैं A three minus A two की, A three minus A two, तो ए थ्री आपकी कितनी है, ए थ्री आपका दो सौ पचास है। दो सौ पचास में से अगर हम दो सौ घटाते हैं तो आपका आएगा पचास, अर्थात आप देख रहे हैं कि कॉमन डिफरेंस यहाँ भी पचास बराबर है, यहाँ भी पचास आपका बराबर है। क्या आपको लास्ट में दिख रहा है? बिल्कुल दिख रहा है, ठीक है, पचास आपका बराबर है। तो यहाँ पर आप लिखेंगे कि चूंकि सार्वांतर बराबर है, सार्वांतर क्या है, बराबर है, अगर सार्वांतर बराबर है तो या इसलिए, इसलिए यह टर्म, इसलिए यह समांतर श्रेणी में है, इसलिए यह एक एपी या समांतर श्रेणी है। यही आपका कंसेप्ट होगा, यही आपका क्वेश्चन का सॉल्यूशन होगा, ठीक है मेरे भाई। देखिए यहाँ तक क्वेश्चन आपके हो जाते हैं मेरे भाई, तीन नंबर, मतलब पहले के चार पार्ट थे, मैंने तीनों पार्ट आपको करा दिए हैं, एक पार्ट आपका बचता है वो आपको होमवर्क रहेगा, ठीक है। अगर वो नहीं लगा पाएंगे तो कमेंट सेक्शन में छोड़ सकते हैं, ठीक है मेरे भाई। तो इंपॉर्टेंट उतना है भी नहीं, अगर आप लगा सकते हैं तो लगाइए, नहीं लगा पाते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में छोड़िए, नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे। आज के लिए इतना ही रखते हैं क्योंकि क्वेश्चन ज़्यादा हैं इसलिए आप आज की कंप्लीट हो नहीं पाएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगर आपको ये लेक्चर समझ में आए तो दोस्तों के साथ मेरे भाई जरूर सब्सक्राइब किया करो, दोस्तों के साथ शेयर और सब्सक्राइब किया करो, ठीक है, क्योंकि जितना ज़्यादा आप शेयर करेंगे उससे, उससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं आपको और वीडियो, अच्छे अच्छे क्वालिटी के वीडियो और क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड करा पाऊँगा, ठीक है। तो आई होप आप इससे लेक्चर को समझे होंगे, एंजॉय किए होंगे। Thank you so much for watching. Please subscribe the channel and press the bell icon for daily notification. I will meet you next session. Thank you मेरे भाई।